सो फाइले गर्स यहाँ पे 31 जन्वरी के न्यू सॉफ्टेट एंड सिस्टम अपडेट्स के बारे में यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ चाहे आप Realme का कोई भी डिवाइस यूज करते हो तो यहाँ पे वीडियो को कम्प्लीट एंड तक वाच करना कौन-कौन से डिवाइस के लिए अपडेट कौन सा रूल आउट हो गया गया एंड कौन-कौन से डिवाइस के लिए कौन सा अपडेट आज रूल आउट होने वाला है तो यहाँ पर आई कि इस वीडियो को complete end तक watch करना यहाँ पर मैं आपको सारे ही वीडिवाइस के updates के बारे में बाताने वाला हूँ यहाँ पर system application के जितने भी updates है like यहाँ पर game space है यहाँ voice changer वाला game space भी बोल सकते हूँ यहाँ पर system launcher है यहाँ फिर theme store है यहाँ फिर आपका कोई other application है जो आपको system application के अंदर आपको update चाहिए तो यहाँ पर वीडियो को complete end तक जुरूर देखना यहाँ पर वीडियो को complete end तक जुरूर देखना यहाँ पर एम रखते हैं 200 likes का जल्दी से complete कर दो यहाँ पर चैनल को subscribe करके bell notification icon को और पर प्रेस करके रख लो यहाँ पर वीडियो को सबसे पहले यहाँ पर आपको बताना चाहता हूँ Realme UI 3.0 के जितने भी updates हैं means के Realme के जितने भी updates हैं 3.0 के भी बात करेंगे Realme UI के भी बात करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले हमको ले चलते हैं Realme Community के official page के उपर यहाँ पर स्क्रोल डाउन करते हैं देखते हैं कौन-कौन से device के लिए कौन सा आपड़ी रूल आउट हुआ और आप लोग को क्या करना है एक ही काम करना है बस वीडियो को like करना है लगेगा और जुरूर से यहाँ पर stay tune रहेगा चैनल को सबस्क्राइब करके यहाँ पर सबसे पहले बात करते है Realme 7 Pro F.010 का जो new update यहाँ पर रोल ओड हुआ था Realme 3.0 का early access beta update रोल ओड गया था तो यहाँ में किस अगर आपको update मिला यहाँ फिर नहीं मिला comment section में जूर से बताना अगर आपको नहीं मिला तो आपको जो है next batch का wait करना होगा जो कि आपको February 15 से पहले पहले देखने को मिल जाएगा यहाँ में किस बात करें next update की यहाँ पर Realme X50 Pro के लिए भी Realme 3.0 का update रोल ओड हो चुग है 3.0 user के लिए next batch का wait कीजिए आपको भी update जुरूर मिलेगा अगर आपको अभी तक नहीं मिला यहाँ पे Realme X7 के लिए भी जो November sorry यहाँ पे January मन्त का update मिल चुग है Realme X7 5G के लिए जो update था वो रोल ओड हो चुग है यहाँ पे अगर आपको update नहीं मिला तो यहाँ पे दो हफ़ते तक wait कीजिए C.09 का latest update आपको भी देखने को मिल जाएगा Realme GT Neo 2 जिसके अंदर Realme 3.0 रन कर रहा है तो 8.07 जो के 2.0 user के लिए रोल ओड हुआ है तो यहाँ पे गज़ बात करे बाकी other devices की तो यहाँ पे जैसे जैसे scroll down करते जाते है सारे ही devices का नाम यहाँ पे आता जाता है तो यहाँ पे आपको एक बार बताते है next device के लिए तो next जो हमारा device आता है C20 इसके लिए guys update रोल ओड हो चुग है जो कि आपको यहाँ पे देखने मिलता है यहाँ पे version आप check out कर सकते है 8.59 का आपको मिला या नहीं comment section में जूर से बताना यहाँ पे बात करें next device की तो next device हमारा निकल कर आता है यहाँ पे आप लोग चेक आपकर सकते हैं तो यहाँ पे काफी जारे ऐसे devices हैं जो कि यहाँ पे mention नहीं किये गए काफी जादा devices की official post यहाँ पे नहीं आई तो यहाँ पे आपको बता दू realme 6 के लिए यहाँ पे c.17 का update रोल आट हो चुका है and realme 7 के लिए अभी तक कोई भी update नहीं आए लेकिन कैस कल के वीडियो में मैंने बता रखा है कि कब आपको जो next upcoming update देखने हो मिलेगा and यहाँ पे किस बात करे other devices की यहाँ पे किस बात करे other devices की like realme 555Y इनके लिए c.79 का जो update था वो रोल आट हो चुका है and बाकी जिदने भी devices हैं उनके उपर कल वीडियो आने वाली है and realme i3.0 के system application को latest version के उपर update करना चाते हो तो यहाँ पे आपको description box में link दे रखा है हमारी telegram channel का वहाँ पे जाके आप एक बार join कर सकते हो join करने के बाद यहाँ पे आपको name के उपर tap करना है and यहाँ पे files वाले section के अंदर चले जाना है यहाँ पे आपको latest version देखने को मिल जाएंगे सारे ही system application के तो यहाँ पे इस वीडियो आपको कैसी लगी comment section में जूर से बताना मिलते है नेक्स्ट वीडियो में चैनल subscribe नहीं किया subscribe कर दो thanks for watching guys